भारत इस समय कोरोना की दूसरी लहर का सामना कर रहा है, लेकिन ये रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि दिल्ली से करीब 900 किलोमीटर दूर पश्चिमी मध्य प्रदेश के आदिवासी बहुल झाबुआ जिले के एक गांव के लोग कोरोना से नहीं बल्कि पीने के पानी के लिए संघर्ष कर रहे हैं। ये जो तस्वीरें देख रहे हैं ये राणापुर विकास खंड के भांडाखेड़ा गांव की तस्वीरें हैं और तस्वीरों में आप देखिए कि किस तरीके से एक सूखी नदी में गड्ढा खोदकर ये आदिवासी पानी पीने के लिए मजबूर हैं। रात करीबन तीन बजे से ये आदिवासी महिलाएं इस सूखे नाले में पहुंच जाती हैं जहां पहले से गड्ढे खुदे होते हैं और यहां पर एक घड़ा पानी भर इकट्ठा होने का इंतज़ार करती हैं। बमुश्किल जैसे तैसे एक घड़ा एक से डेढ़ घंटे में भरता है, उसके बाद दूसरे घड़े की बारी आती है। कुल मिलाकर 24 घंटे में करीबन 14 से 16 घंटे इस गांव की आदिवासी महिलाओं का काम सिर्फ झरी खोदकर, गड्ढे खोदकर पानी जुटाना ही है। ये आज़ाद भारत की वो तस्वीर है जो आज़ादी के 73 साल बाद हमारे कैमरे में रिकॉर्ड हुई है। तस्वीरें बताती हैं कि आज़ाद भारत के सियासतदानों ने आखिर किया क्या है। जिला मुख्यालय झाबुआ से महज 23 किलोमीटर दूर की ये तस्वीरें हैं और ये तस्वीरें साबित करती है कि वो लोकतंत्र का तंत्र जिसके आधार पर भारत दुनिया भर में दम्भ भरता है कि वो विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन उसी लोकतंत्र के चुने हुए जनप्रतिनिधि जो 73 सालों से विधानसभाओं, लोकसभाओं में, जिला पंचायतों में जाते रहे हैं, अगर उन्हीं की नाक के नीचे ये आदिवासी महिलाएं गड्ढा खोदकर पीने के लिए पानी जुटाने को मजबूर हैं, तो सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर सियासतदान क्यों हैं, किसके लिए हैं, इन गांवों में आखिर ये कब पहुंचेंगे। जब कुछ स्थानीय चैनलों ने इस खबर को प्रसारित किया, उसके बाद आज आप देखिए मौके पर एसडीएम साहब पहुंचे। एसडीएम साहब ने संवाद किया, लोगों से बातचीत की। पेयजल संकट को कैसे दूर करेंगे इसका उनके पास कोई ब्लूप्रिंट नहीं था, लेकिन उन्होंने कहा कि बैराज बनाया जाएगा। सवाल ये है कि ये बैराज कब बनेगा, क्या मौजूदा साल की गर्मी में ये बैराज बन जाएगा, और बन गया तो क्या उससे पानी मिलेगा, ये एक बड़ा सवाल है। कुल मिलाकर एसडीएम साहब का दौरा भी एक रस्म अदायगी साबित हुआ, कोई ठोस आश्वासन नहीं। यानी ग्रामीण अभी भी ये तय है कि बारिश 15 जून के आसपास इलाके में आती है और बैराज तब तक बन नहीं सकता, और ये तय है कि रस्म अदायगी के बाद भी आदिवासी समझ गए हैं कि उनको ज़मीन खोद के ही पानी पीना है। ये आज़ाद भारत की वो तस्वीर है जो हमें निराश करती है, हताश करती है, सियासतदानों पे सवाल खड़े करती है। और सवाल तो 1956 से जब मध्य प्रदेश बना तब से लेकर अब तक यहाँ रहे कलेक्टरों पर भी खड़े होते हैं कि आखिर उन्होंने इस पूरे इलाके में क्या किया है। आपको बता दें कि कुंदनपुर के आसपास के दर्जनों गांव ऐसे हैं जहां पेयजल की किल्लत है। लोग पीने के लिए साल में कम से कम चार महीने संघर्ष करते हैं, उनके जल स्रोत सूख जाते हैं, हेडपम्प का पानी नीचे चला जाता है। लेकिन अफसर हर साल इस समस्याओं को देखते हैं, खबरें भी देखते हैं, लेकिन उसके बाद इन आदिवासियों को उन्हीं के हाल पे छोड़ दिया जाता है। सवाल ये है कि ये तंत्र और सिस्टम किसके लिए बना है? आखिर इन लोगों को पीने का शुद्ध पेयजल आसानी से कब मिलेगा? ये एक बड़ा सवाल है।